Hello everyone, key2blogging में आप सभी का स्वागत है। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Blogger एंड WordPress वेबसाइट पे कैसे एक WhatsApp chat button लगा सकते हैं। वो भी एक इनलाइन बटन लगा सकते हैं या एक Floating Button लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो बटन है ना वो इस तरह का दिखेगा, जहाँ पे एक व्हाट्सएप का आइकन होगा और वहाँ पे लिखा होगा चैट ऑन व्हाट्सएप। अगर मैं इस बटन को क्लिक करूँगा तो ये व्हाट्सएप को रिडायरेक्ट करेगा ऑटोमेटिकली। एंड आप यहाँ पे इस तरह का एक Floating Button भी लगा सकते हैं अपने Blogger और WordPress वेबसाइट पे। तो प्रोसेस बहुत सिंपल है, आपको एक कोड यहाँ से कॉपी करना है, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो फ़ोन नंबर है उसको रिप्लेस कर देना है। एंड यहाँ पे आप कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हैं, जैसे hi I am interested in your product. So यहाँ पे आपका जो टेक्स्ट है वो चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये Blogger पे कैसे काम करता है। तो मैं क्या करूँगा, अपने जो Blogger वेबसाइट पे जाऊँगा और अगर अब मैं चाहता हूँ कि ये जो इनलाइन बटन है कोई एक पर्टिकुलर पेज या पोस्ट पे शो करे, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कोई भी एक पोस्ट ओपन करूँगा। एंड यहाँ पे आपको उसको HTML व्यू पे ओपन करना है। एंड उसके बाद मैं ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसके नीचे वो वाला जो कोड है मैं डाल देता हूँ। एंड यहाँ पे आपका जो फ़ोन नंबर है वो चेंज हो जाएगा और आपका टेक्स्ट भी आप चेंज कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो टेक्स्ट है चैट ऑन व्हाट्सएप उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको एक CSS कोड की भी ज़रूरत होगा, तो मैं इसको कभी कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे CSS कोड को भी पेस्ट कर देता हूँ। एंड उसके बाद मैं इसको अपडेट करता हूँ एंड उसके बाद चेक करते हैं ये पोस्ट को। एंड आप देख सकते हैं जो चैट ऑन WhatsApp बटन है वो ऐड हो गया है। अगर मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये व्हाट्सएप को रिडायरेक्ट करेगा और वो जो प्री डिफाइंड टेक्स्ट है ना वो ऑटोमेटिकली आपके जो फ़ोन नंबर में ऐड हो जाएगा। तो ये तो एक सैम्पल नंबर लगाया है उसलिए वो शो नहीं कर रहा है। तो चलिए देखते हैं कि आप इसको एज ए होल थीम में एज ए Floating Button कैसे लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको थीम पे जाना होगा एंड यहाँ पे आपको एडिट HTML पे क्लिक करना होगा। एंड उसके बाद आप पूरा ऑल the way bottom पे आपको क्लोजिंग बॉडी टैग मिल जाएगा। तो जस्ट उसके ऊपर आपको ये सारा कोड आपको पेस्ट करना है। तो मैं क्या करता हूँ, वो फ्लोटिंग वाला बटन पेस्ट कॉपी करता हूँ। तो ये HTML code copy कर लिया मैंने एंड मैं यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और आप नंबर चेंज कर देंगे अपना और स्टाइल टैग जो CSS कोड है हम भी इसको पेस्ट कर देंगे। एंड उसके बाद हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आप अपना जो फ़ोन नंबर है इसको चेंज कर सकते हैं। ये जो वर्डिंग है इसको भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसको चेंज कर दूंगा, hi I want your service.
इस तरह से। एंड इसको एक बार सेव करते हैं। एंड यहाँ पे कुछ एरर शो कर रहा है, तो यहाँ पे जो एंड सिंबल लगा है इसमें आपको ए एम पी सेमीकलन लगाना है। एंड उसके बाद हम इसको सेव करते हैं तो ये सक्सेसफुली सेव हो गया है। उसके बाद हम फ्रंट एंड पे जाएंगे और इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे। एंड आप देख सकते हैं वो जो WhatsApp chat button है वो as a floating window show कर रहा है। तो इस तरह से आप एक floating WhatsApp chat button अपने Blogger वेबसाइट पे लगा सकते हैं। तो ये प्रोसेस सेम है WordPress के लिए भी। आपको ये जो कोड है उसको एक बार फिर से कॉपी करना है और अपने WordPress वेबसाइट पे यूज़ करना है। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ। एंड यहाँ पे मैं एक कोड स्निपेट प्लगइन का इस्तेमाल करूँगा। एंड यहाँ पे आप जो थीम एडिटर में जाके भी इसको है पेस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फुटर सेक्शन में इसको पेस्ट कर दूँगा। एंड उसके बाद इसका जो CSS कोड है उसको भी कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पे CSS कोड को डाल देंगे। एंड उसके बाद मैं सेव चेंजेस पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे इसको रिफ्रेश करेंगे। एंड आप देख सकते हैं वही WhatsApp chat button अपने जो WordPress वेबसाइट में भी इम्प्लीमेंट हो गया है। तो इस तरह से एक WhatsApp chat button आप Blogger एंड WordPress वेबसाइट पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपके पास कोई भी डाउट है इस वीडियो के रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना तो मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.